फ्रेंड्स, भारत में भी अब इलेक्ट्रिक कारों पर काफ़ी ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। इसी कड़ी में रेनो इंडिया ने भारत में रेनो क्विड ईवी से पर्दा उठा दिया है। कार को रेनो सिटी के जेड ई नाम दिया गया है। इस कार को सबसे पहले पिछले साल चीन में हुए शंघाई मोटर शो में पेश किया गया था। ये रेनो की सबसे छोटी इलेक्ट्रिक कार होगी जो पिछले साल आए K-ZE कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है। साधारण क्विड के मुकाबले इसके इलेक्ट्रिक वर्जन में सबसे बड़ा जो चेंज मिलेगा कार में वो रहेगा बैटरी और इलेक्ट्रिक मोटर का। कंपनी इसे लॉन्च करने की तैयारियों में जुट गई है, तो आज हम इसी गाड़ी के बारे में पूरी डिटेल आपको देने वाले हैं। वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो फटाफट से हमारे चैनल real auto news को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप ऐसी ही ऑटो न्यूज़ मिस ना कर जाएं। वेल, सबसे पहले इसके लुक की मैं बात करूं तो ये कार दिखने में काफ़ी हद तक रेनो क्विड के जैसी ही होगी, फिर भी कुछ चेंजेस आपको इसमें देखने को मिलेंगे। ग्रिल में बदलाव करते हुए इसमें पहले से बड़े साइज का लोगो दिया गया है, एलईडी हेडलैम्प दिए गए हैं जो पहले से स्लीक और शार्पर हैं। कार में नए स्टाइल के फ्रंट और रियर बम्पर आपको मिलेंगे और नए डिज़ाइन की टेल लाइट भी मिलेगी। इसमें अलॉय व्हील के साथ स्प्लिट हेडलैम्प डिज़ाइन किया गया है जो कि आजकल काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है। इसमें साधारण क्विड के मुकाबले थोड़ा कम ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा जो कि 150 mm रहेगा। इस कार में 33 किलोवाट की मोटर दी गई है जो कि 120 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है। कंपनी का कहना है कि कार को चार्ज करने के लिए साधारण 220 वोल्ट के प्लग चार्जिंग पॉइंट का इस्तेमाल किया जा सकता है। फास्ट चार्जिंग मोड में रेनो K-ZE कार 50 मिनट में ही 50% तक चार्ज हो जाती है। वहीं स्लो चार्जिंग मोड में इसे फुल चार्ज होने के लिए 4 घंटे चाहिए होंगे। एक बार फुल चार्ज होकर ये कार 240 किलोमीटर तक चल सकती है। इंटीरियर की बात करूं तो रेनो सिटी K-ZE में आपको 8 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा जो कि नेविगेशन के साथ 4G internet और वॉइस कंट्रोल के साथ आता है। बाकी चीज़ों में कोई खास चेंज नहीं मिलेगा। पहले की ही तरह 300 लीटर का बूट स्पेस इसमें आपको मिलेगा। इसके अलावा कार में ड्यूअल फ्रंट एयरबैग मिलेंगे, टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम मिलेगा और रियर पार्किंग कैमरा जैसे फीचर्स आपको मिलेंगे। उम्मीद लगाई जा रही है कि ये कार दिसंबर 2022 तक भारत में लॉन्च हो जाएगी और लॉन्च होने के बाद इसकी शुरुआती कीमत 5 से 6 लाख रुपए होगी, जो कि बढ़ते हुए मॉडल के साथ 10 लाख रुपए तक जाने की संभावना लगाई जा रही है। तो आपको कैसी लग रही है ये कार, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। साथ ही साथ वीडियो अगर पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।